नमस्कार, मैं हूँ ज्योत्सना पाटनी। राफेल में करप्शन का भूत एक बार फिर से बाहर आ गया है। फ्रेंच मैगजीन Mediapart के खुलासे के मुताबिक कांग्रेस और BJP में घमासान शुरू हो गई है और कांग्रेस ने मोदी सरकार पर करप्शन का आरोप लगाया है, तो वहीं बीजेपी ने भी सीधे गांधी परिवार पर अटैक किया है। संबित पात्रा ने कहा कि भ्रष्टाचार का पता 10 जनपथ है। संबित ने राहुल गांधी पर हमला बोला और कहा कि राफेल डील पर राहुल गांधी ने झूठ फैलाया। संबित पात्रा ने कहा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि आईएनसी का मतलब I need कमीशन होना चाहिए। तो राफेल को लेकर एक बार फिर से कांग्रेस और बीजेपी में जंग छिड़ चुकी है। जहाँ एक तरफ संबित पात्रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर तमाम आरोप कांग्रेस पर लगाए, तो वहीं राहुल गांधी ने भी बोला कि हम सच के साथ हैं और हम लड़ते रहेंगे। और इस पूरे मामले को लेकर आपको बता दें कि फ्रेंच मैगजीन मीडिया पार्ट में जो रिपोर्ट सामने आई थी, जो खुलासा हुआ था, उसके बाद एक बार फिर से कांग्रेस और बीजेपी में ये घमासान छिड़ गया है। अब कांग्रेस ने मोदी सरकार पर करप्शन का आरोप लगाया है, तो वहीं बीजेपी ने भी सीधे गांधी परिवार पर हमला किया, पलटवार किया।
नंबर एक, बिना टेंडर के किया गया। नंबर दो, 526 करोड़ की चीज 1670 करोड़ में ली गई। नंबर तीन, बिना ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी, बिना तकनीक हस्तांतरण के। नंबर चार, 126 विमानों को घटाकर 36 कर दिया गया। और महत्वपूर्ण बिंदु आ रहा है, पांचवां बिंदु, जो नो करप्शन क्लॉज था कि इसमें भ्रष्टाचार या कोई मिडिलमैन या कोई इन्फ्लुएंस पेडलिंग या कोई प्रभाव डालने का प्रयास ये नहीं होना चाहिए, ये UPA के टेंडर में था।
आज ये अतिशयोक्ति नहीं होगी कि अगर आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस को रीनेम किया जाए और कहा जाए कि आईएनसी का अर्थ इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं है, आईएनसी का अर्थ है I need commission. I need commission, बिना कमीशन के ये कुछ नहीं करते हैं। I need commission. Sonia Gandhi कहती है I need commission, Rahul Gandhi कहते हैं I need commission, Priyanka Vadra I need commission, Robert Vadra I need commission. ये आईएनसी मतलब I need commission. और ये सिलसिला कोई आज का नहीं है, जब से कांग्रेस पार्टी है तब से I need commission है। जीप घोटाला नेहरू जी के समय याद करिए, घोटाला कमीशन का घोटाला था। उसके बाद बोफोर्स घोटाला कमीशन का घोटाला, एयरबस घोटाला कमीशन का घोटाला, एचडीडब्ल्यू सबमरीन घोटाला कमीशन का घोटाला, वीवीआईपी ऑगुस्ता वेस्टलैंड कमीशन का घोटाला, टेट्रा ट्रक कमीशन का घोटाला। जहाँ कमीशन वहाँ कांग्रेस। और बिना कमीशन के हिंदुस्तान के अखंडता के लिए, हिंदुस्तान के प्रोटेक्शन के लिए, हिंदुस्तान की सुरक्षा के लिए कोई डील कांग्रेस के काल में हो नहीं सकती थी।
बिचौलिए सुशन गुप्ता जिसका नाम है, ने 2015 में भारत के रक्षा मंत्रालय से जो भारतीय वार्ता दल था, इंडियन नेगोशिएशन टीम थी, उसके गोपनीय दस्तावेज 2015 तारीख ये भी बड़ी महत्वपूर्ण है, ये सन बड़ा महत्वपूर्ण है। इंडियन नेगोशिएशन टीम के गोपनीय दस्तावेज जिसमें भारत की तरफ से जो कैलकुलेशन की जा रही थी कि कितने में यह लेना चाहिए, वो आंतरिक था, वो गोपनीय था, अति गोपनीय था। वह गोपनीय दस्तावेज इस सुशन गुप्ता ने डसॉल्ट को दिए। और ऐसा नहीं है कि सरकार के पास यह जानकारी नहीं थी। ये देखिए कितना महत्वपूर्ण बात है कि सरकार के पास जानकारी हो कि ऐसा गलत हो रहा है। न केवल सरकार ने गलत होने दिया, बल्कि उस गलत को मदद की वो इंटीग्रिटी क्लॉज हटाकर।
तो डी के रूप में Dassault aviation को दिखाया गया। इस Dassault aviation ने लगभग 7.5 मिलियन यूरोज, अगर हम इसे भारतीय रुपया में कन्वर्ट करें तो लगभग 65 करोड़ रुपीस बैठता है। तो 65 करोड़ रुपीस ये कमीशन के रूप में पे किया गया Dassault aviation द्वारा। और ये आर्टिकल लिखती है सीक्रेट कमीशन के माध्यम से एक मिडिल मैन को दिया गया है 36 राफेल एयरक्राफ्ट के लिए। और ये पूरा विषय 2007 और 2012 के बीच घटित हो रहा है। इसमें वो कहा गया है कि 11 मिलियन यूरो तक, अर्थात मिनिमम 7.5 यूरोज मिलियन यूरोज और 11 मिलियन यूरोज तक ये कमीशन दिए गए हैं हिंदुस्तान के अंदर एक मिडिल मैन के माध्यम से, जिस मिडिल मैन का नाम सुशेन गुप्ता है, Sushen Mohan Gupta, S M Gupta.
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।